वेल स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Delhi Polytechnic 2023 के Entrance Exam के रैंक कार्ड के बारे में। तो फाइनली स्टूडेंट, जैसा कि आप सभी का Entrance Exam कंप्लीट हो चुका है, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप सभी का रैंक कार्ड कब आएगा। रैंक कार्ड का क्या मतलब होता है, जो भी आपने Entrance Exam दिया है ना उसका Result कब आएगा और उस Result में आपका रैंक आता है। ठीक है, पहले मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ रैंक क्या होता है और उसके बाद हम बात करेंगे कि आपका Merit List जो होगा ना, रैंक कार्ड के बाद हम बात करेंगे कि जो आपका Merit List होगा है ना, जो Merit List आपका होगा वो किस तरीके से तैयार किया जाता है, राइट। इसके बारे में भी आपको पूरी इन्फॉर्मेशन देंगे और ये जो इन्फॉर्मेशन आपके बुलेटिन में मेंशन कर रखा है तो उस इन्फॉर्मेशन बुलेटिन से ही आपको सारी चीज़ें हम बता रहे हैं। सबसे पहले स्टूडेंट हम बात करते हैं कि आप सभी का आखिर Result कब तक आएगा। तो देखिए स्टूडेंट, आपका Result जो है यानी कि आपका जो रैंक कार्ड है, रैंक कार्ड मान के चलिए कि आपका अभी से यानी कि आज के दिन से अगर आप जोड़ेंगे तो मान के चल लीजिए 10 दिन बाद आपका रैंक कार्ड आएगा। बहुत ज़्यादा चांस है कि 10 दिनों के अंदर अंदर वो आपका Result ला के दे देंगे, यानी कि 2 से 3 जुलाई तक है ना, 2 से 3 जुलाई तक आपका Result वो दे देंगे आपके हाथ में निकाल कर, मतलब आपकी साइड पर आ जाएगा, राइट। अब दूसरी सबसे बड़ी इन्फॉर्मेशन क्या है कि ये रैंक क्या होता है आखिर। तो देखो मैं रैंक को आपको थोड़ा सा बताता हूँ। जैसे मान लीजिए आपकी टोटल बीस हज़ार स्टूडेंट, बीस हज़ार बच्चों ने क्या दिया है, एग्जाम दिया है, ठीक है, बीस हज़ार बच्चों ने एग्जाम दिया है। अब बीस हज़ार बच्चे जो एग्जाम दे रहे हैं ना, उसमें से जो जिन भी बच्चों ने सबसे अच्छा परफॉर्म किया होगा, जिन भी बच्चों ने सबसे अच्छा परफॉर्म किया होगा उसकी रैंक होगी फर्स्ट, यानी कि जो जिस बच्चे ने सबसे अच्छा परफॉर्म किया होगा, जैसे मान लीजिए बहुत अच्छा परफॉर्म किया, सबसे ज़्यादा उसके नंबर है, तो उसकी रैंक फर्स्ट आ जाएगी। फिर इनके बाद सेकंड रैंक होगी जिसकी जिनका मार्क्स इनसे कम होगा, फिर इस तरीके से थर्ड फोर्थ, इस तरीके से आपका रैंक बनेगा। हो सकता है किसी बच्चे का रैंक है 1500, किसी बच्चे का रैंक है 2000, इस तरीके से आपका रैंक वगैरह बनेगा। तो ये तो रैंक का मतलब हो गया। तो आपको वेट करना है और जो आपका Result आएगा ना 2 से 3 जुलाई के बीच में, तो वहाँ पे आपका रैंक ही मेंशन होगा और ये रैंक के बेस पर ही हम आपको बताते हैं आपका एडमिशन होगा। और बहुत ज़्यादा चांस है कि रैंक के बेस पर हम आपको ज़रूर आपका एडमिशन दिला देंगे और आपको रैंक के देख रैंक को देखकर बता देंगे कि आपका एडमिशन हो पाएगा या फिर नहीं हो पाएगा। क्योंकि हम आप, आपको बताते हैं 3 से 4 सालों तक हम इस पॉलिटेक्निक के फील्ड में और Delhi Polytechnic में ही, तो आपके रैंक को देख के हम बता देंगे कि आपको कौन सा कोर्स मिलेगा, किस कॉलेज में मिलेगा। और काउंसलिंग प्रोसेस तो हमने पिछले साल बहुत अच्छे तरीके से कराया था बच्चों का। अब स्टूडेंट हम बात करते हैं कि Merit List आखिर कैसे तैयार किया जाएगा, किन बातों का ध्यान रखा जाएगा। तो उसके लिए हम यहाँ पे ओपन करते हैं इन्फॉर्मेशन बुलेटिन को। तो इन्फॉर्मेशन बुलेटिन को ओपन करने के लिए सबसे पहले मेरे पास एक पीडीएफ है, उसको मैं ओपन कर लेता हूँ। अब यहाँ पे स्टूडेंट देखिए हमने इस पीडीएफ को ओपन कर लिया है। अब इस पीडीएफ के अंदर देखिए क्या-क्या चीज़ें इन्होंने मेंशन कर रखी है। तो सबसे पहले स्टूडेंट आप देखेंगे तो यहाँ पे इन्होंने मेंशन कर रखा है declaration of CET result. CET result कब डिक्लेयर होगा, कैसे डिक्लेयर होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इन्होंने मेंशन कर रखा है आफ्टर, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, पढ़ भी सकते हैं, यहाँ पे मेंशन कर रखा है after the common entrance exam test merit list will be declared on the basis of their marks obtain in common entrance test, यानी कि जो आप सीईटी में मार्क्स ऑब्टेन करेंगे ना उसके बेस पर आपका Merit List तैयार होगा। अब उसके बाद इन्होंने क्या मेंशन कर रखा है, इन्होंने मेंशन किया है यहाँ पे देखिए the result will be available on the DSU website and यहाँ पे आगे मेंशन कर रखा है नो सेपरेट, ठीक है, will be send in this regard, यानी कि इन्होंने यही मेंशन कर रखा है कि आपको जितनी भी इन्फॉर्मेशन है वो आपको साइट पर ही मिलेगी, यानी कि ऑफिशियल वेबसाइट है, वेबसाइट पर ही मिलेगी, आपको बाकी का कुछ करने की जरूरत नहीं, बस आप अपडेट चेक करते रहिएगा, राइट। अगला इन्होंने क्या मेंशन कर रखा है कि Merit List जब तैयार होगा तो उसके पीछे किस किस लॉजिक को ध्यान में रखा जाएगा। तो यहाँ पे स्टूडेंट देखिए इन्होंने क्या क्या चीज़ें मेंशन कर रखी है। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो सबसे पहले इन्होंने मेंशन कर रखा है कि आपका यहाँ पे प्रोग्राम है, यहाँ पे प्योरिटी है, यहाँ पे priority order first, second, third और ये फोर्थ। पहले मैं आपको ध्यान से समझाता हूँ। अब जैसे मान लीजिए 60 क्वेश्चन थे, है ना, 60 क्वेश्चन थे, उसमें से मान लीजिए आपके टोटल मार्क्स कितने थे, 120 मार्क्स थे। अब 120 मार्क्स में से हो सकता है दो बच्चों के 80-80 नंबर आ जाए, तो इस केस में कौन सा बच्चा सही, मतलब कौन सा बच्चा आगे जाएगा, या फिर ऐसा समझ लीजिए जैसे मान लीजिए 120 में से दो बच्चों के 115-15 नंबर आ गए, कितने, 115-15, और ये हाईएस्ट मार्क्स है, तो किसको रैंक नंबर 1 मिलेगी, इसको मिलेगी या फिर इसको मिलेगी। तो अगर ये टाई हो जाता है, अगर Merit List टाई हो जाता है, तो उस टाइम किन बातों का ध्यान रखेगा, देख सकते हो यहाँ पे मेंशन कर रखा है प्योरिटी नंबर फर्स्ट। ये देखा जाएगा कि इन दोनों बच्चों में से सेक्शन सी, सेक्शन सी जो था आपका साइंस और मैथ का, साइंस और मैथ में आपने जिस बच्चे ने ज़्यादा अच्छा स्कोर किया होगा उसकी रैंक पहले दे दी जाएगी। समझ पा रहे हैं आप मेरी बात को? जैसे यहाँ पे मेंशन कर रखा है ना कि marks in, marks in section C, section C में जिसका मार्क्स अच्छा होगा उसको रैंकिंग पहले दे दी जाएगी। और मान लीजिए ये भी अगर टाई हो जाता है, जैसे मान लीजिए सेक्शन सी यानी कि साइंस और मैथ में सेम है, मतलब मार्क्स साइंस और मैथ में मार्क्स आपके सेम है, अगर इसमें भी मार्क्स अगर सेम हो गए दोनों बच्चों के, तो उसके बाद यहाँ पे सेक्शन नंबर बी देखा जाएगा, और फिर भी सेम हो गया तो सेक्शन नंबर ए देखा जाएगा, और अगर फिर भी ये तीनों में सेम मार्क्स हो जाते हैं बच्चे के, तो फिर उसके बाद उसकी डीओबी देखी जाएगी, जिसकी डीओबी ज़्यादा होगी है ना, उसको हायर प्रेफरेंस दे दी जाएगी। जैसे मान लीजिए एक बच्चे की साल अट्ठारह साल का है और कोई बच्चा है यहाँ पे सत्रह साल का, तो अट्ठारह साल वाले को पहली रैंक दे दी जाएगी। समझ पा रहे हैं? अगर आपका ये तीनों टाई हो जाता है तो जैसे 115 नंबर पहले बच्चे के, 115 नंबर एक और बच्चे के, यहाँ पे तीनों में मतलब सेक्शन नंबर सी में भी मार्क्स सेम है और सेक्शन नंबर बी जो इंग्लिश है उसमें भी मार्क्स सेम है, सेक्शन नंबर ए उसमें भी मार्क्स सेम है। तो इस केस में क्या किया जाएगा, जिसकी भी डीओबी ज़्यादा होगी उसको पहला नंबर दे दिया जाएगा, इसको रैंक नंबर फर्स्ट बना दिया जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप ध्यान रखिए। बाकी यहाँ पे आप देख सकते हैं फार्मेसी भी, फार्मेसी में भी इन्होंने यही चीज़ मेंशन कर रखी है, राइट। और यहाँ पे लेटरल एंट्री में भी इन्होंने यही चीज़ मेंशन कर रखी है, तो आप यहाँ पे इस तरीके से देख सकते हैं। तो आपको ये सारी चीज़ क्लियर हो गई जो मैंने आपको बताया, ये सबसे बड़ी इन्फॉर्मेशन थी आप सभी के लिए, ठीक है। अब इसके बाद अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे इन्होंने एक और चीज़ मेंशन कर रखा है, उसको मैं समझा देता हूँ। तो यहाँ पे मेंशन कर रखा है the the decide of decision of DSU merit list, ठीक है, admission cell regarding merit list will be final. इन्होंने मेंशन कर रखा है कि जो आपका Merit List तैयार होगा ना वो फाइनल है, इसके बाद कोई भी चेंजेस वगैरह नहीं करे जाएंगे आप लोगों के लिए, आप कुछ भी करिए कोई भी चेंजेस नहीं होगा। तो इस तरीके से आपका Merit List वगैरह तैयार होगा, इन्होंने साफ साफ मेंशन कर रखा है, ये मैंने आपको अच्छे तरीके से बता दिया है। अगर किसी का भी नंबर टाई हो जाता है, बहुत बच्चों का टाई होगा नंबर, तो उसके लिए सबसे पहले आपका सेक्शन नंबर सी देखा जाएगा, फिर सेक्शन नंबर बी में नंबर देखे जाएंगे, और जिसके नंबर ज़्यादा होंगे जिस सेक्शन में तो उसको पहली प्रेफरेंस दे दी जाएगी, उस फिर नीचे वाले को बाद में। तो इस तरीके से आपका ये Merit List तैयार होना है। तो आप सभी को स्टूडेंट अभी वेट करना है, आप सभी का Result जब भी अनाउंस होएगा तो हम, हम आपको ज़रूर बता देंगे और आपका उसके अंदर रैंक मेंशन होगा, ठीक है। क्या मेंशन होगा? रैंक मेंशन होगा। और आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जिन भी बच्चों का कैटेगरी सर्टिफिकेट वो अच्छे तरीके से बनवा लेंगे और साथ में करेक्टर सर्टिफिकेट भी। करेक्टर सर्टिफिकेट आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सर्टिफिकेट है क्योंकि इसके बिना एडमिशन नहीं होता है और ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि आपका ये स्कूल से ही बन जाता है। बाकी कैटेगरी सर्टिफिकेट में आप ध्यान रखिएगा, आपको स्टेट लेवल का ही सर्टिफिकेट चाहिए, स्टेट लेवल का ही कैटेगरी सर्टिफिकेट चाहिए होता है आपको, ब-, बाहर का मतलब सेंट्रल का नहीं चाहिए होता है, ठीक है। तो इस तरीके से स्टूडेंट आप सारी चीज़ें ध्यान रखिए। तो ये आपका बिल्कुल अच्छे तरीके से मैंने बता दिया, बाकी मैं आपको इसको ग्रुप पे भी शेयर कर दूंगा। तो फाइनली स्टूडेंट हम इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। I think आपको सारी चीज़ समझ में आ गई है और आपको अभी वेट करना है और इस बार ध्यान रखना है कि कट ऑफ आप लोग की हाई जानी है। कट ऑफ कैसी जाएगी आप लोग की? हाई कट ऑफ जाएगी, हाई कट ऑफ जाएगी, इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। कट ऑफ जो होगी आप लोगों की बिल्कुल हाई जाने वाली है इस बार, तो आपको वेट करना है और इंतजार करना है कब तक आपका Result आएगा। Result मैंने आपको बता दिया 2 जून से लेकर 3 जून के बीच में आपका जरूर Result अनाउंस कर दिया जाएगा, राइट। और Result के बाद आपको कट ऑफ वगैरह इस बार हाई जाने वाली है क्योंकि पेपर ईजी आया था, अधिकतर बच्चों ने पेपर अपना बहुत अच्छे से करके आए, इसलिए हम आपको ये सारी चीज़ें बता रहे हैं, ठीक है। और इन सारी चीज़ों को भी आप ध्यान रखिए, मैं आपको वन बाय वन करके ना सारी चीज़ें बता दूंगा, मतलब हम जल्दी आपके लिए और भी वीडियोस लेके आएंगे, ठीक है। अभी इस वीडियो को हम यहीं पे ख़त्म करते हैं।